Namaskar Dosto, aaj हम इस लेसन में बात करने वाले हैं सम प्रोडक्ट फॉर्मूले के बारे में। इस फॉर्मूले का यूज़ आप किस सिचुएशन में करेंगे, किस कंडीशन में करेंगे, इसका हम आपको पूरा डीपली नॉलेज देने वाले हैं। और ये फॉर्मूला आपके लिए कितना इंपॉर्टेंस रखता है, इस Video को देखने के बाद आपको खुद पता चल जाने वाला है। दोस्तों, ये इतना पावरफुल फार्मूला जहां हमारा sumifs and countifs formula fail हो जाता है, वहां ये फार्मूला फेल नहीं होता। तो इस Video को लास्ट तक देखने के बाद आपको खुद पता चल जाने वाला है कि ये कितना पावरफुल फार्मूला है। आइए अपने लेसन की ओर मूव करते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, हमारा फार्मूला है सम प्रोडक्ट, यानी प्रोडक्ट that means कि मल्टीप्लाई, गुणनफल। यानी ये फार्मूला क्या करता है, जो आपने रेंज पास किया है इसके अंदर, इस फॉर्मूले के अंदर, पहले उसको मल्टीप्लाई करेगा, उसके बाद बाद में इसे सम कर देगा। इसको हम एग्जाम्पल के साथ समझने वाले हैं, आइए चलते हैं। पहले हम इस डेटा को समझेंगे। आप देख रहे हैं यहाँ हमारे पास सीरियल नंबर है, डेट है और ये हमारे एम्प्लॉय नेम है, ठीक है। इस डेट को इस एम्प्लॉय ने ये प्रोडक्ट सेल किया, क्या है हमारा मिल्क। कितने बॉक्स सेल किए, दो बॉक्स सेल किए और एक बॉक्स में हमारी क्वांटिटी कितनी है, 24 क्वांटिटी है, ठीक है। अब अगर आपको बोला जाए जो हमारे मिल्क सेल हुए हैं टोटल कितने बॉक्स सेल हुए हैं ये बताइए। दूसरा कितने पैकेट सेल हुए हैं ये बताइए। तो बॉक्स कितने सेल हुए हैं उसके लिए आप क्या करेंगे, यहाँ लिखेंगे इक्वल टू, आप लोग लिखेंगे सम और इसको वैल्यू को पूरा जोड़ देंगे, राइट। ऐसे ही करेंगे आप तो ये आ जाएगा आपका टोटल हमारा 34 बॉक्स सेल हुए हैं। टोटल कितने पैकेट सेल हुए हैं इसके लिए आप क्या करेंगे, यहाँ आप क्या करेंगे, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा आ जाएगा पैकेट, क्योंकि हमारा दो बॉक्स है और एक बॉक्स में हमारा कितना है, 24 पीस है, ठीक है। तो हमारा आ गया ये 48 पीस। अब इस फॉर्मूले को आप ड्रैग करेंगे, फिर यहाँ नीचे आप क्या करेंगे, इक्वल टू सम करेंगे और इसको बताएंगे कि भैया हमारा सेल हुआ है टोटल 816 पैकेट, है ना। तो इतना एक्सरसाइज करने की आपको ज़रूरत नहीं है। अगर आपको बताना है कि टोटल कितना पैकेट सेल हुआ है तो आपको क्या करना है, बस एक जस्ट फार्मूला अप्लाई करना है। ध्यान से देखिएगा, मैं यहाँ अप्लाई करता हूँ, इक्वल टू मैं लिखूंगा सम प्रोडक्ट, ठीक है, अरे वन, अरे वन हमने इसे लिया, ठीक है, कॉमा अरे टू, अरे टू हमने क्या लिया, इसे लिया, ठीक है, ब्रैकेट बंद और इंटर। देखिए 816 आपका तुरंत क्विकली रिजल्ट आ गया। जो हमने इतना एक्सरसाइज किया, पहले मल्टीप्लाई किया, उसके बाद जोड़ा, वो रिजल्ट हमारा क्विकली आ गया। अब ये फॉर्मूला कैसे काम किया इसको समझ लेते हैं। इसने क्या किया, जो मैंने पहला रेंज दिया अरे वन, अरे वन हमने यहाँ से यहाँ तक लिया और अरे टू हमने यहाँ से यहाँ तक लिया, ठीक है। जैसा कि मैंने आपको बताया, पहले ये मल्टीप्लाई करेगा, तो इस फॉर्मूले के अंदर पहले जो मैंने रेंज पास किया, यानी ये वाला रेंज और ये वाला रेंज, तो इसने क्या किया, पहले इसको इससे मल्टीप्लाई किया तो 48 आया, फिर इसको इससे मल्टीप्लाई किया तो 96 आया, फिर इसको इससे मल्टीप्लाई किया तो 48 आया। यानी इस फॉर्मूले ने इसके अंदर इसी तरह मल्टीप्लाई किया सेम सीक्वेंस में, यानी जो रिजल्ट आया, यानी ये वाला रिजल्ट आया होगा इस फॉर्मूले के अंदर, यहाँ से यहाँ तक में ये वाला रिजल्ट आया इसके अंदर, और ये सम प्रोडक्ट फिर क्या किया, इसको आपस में जोड़ दिया। यानी मैंने आपको पहले बताया था, पहले ये मल्टीप्लाई करेगा जो हमने रेंज दिया, उसके बाद उसे जोड़ देगा। तो ऐसा ही इसने किया और ये देखिए 816। अब मान लीजिए अगर मैं यहाँ 3 लिखता हूँ, ठीक है, मैं इसको डिलीट करता हूँ, मैं यहाँ लिखा 3, ठीक है, सब जगह मैंने 3 कर दिया।
अब हम सम प्रोडक्ट फार्मूला अप्लाई करेंगे, इक्वल टू सम प्रोडक्ट, ठीक है, अरे वन हमने लिया इसे, ठीक है, कॉमा अरे टू हमने लिया इसे, ठीक है, कॉमा अरे थ्री हमने लिया इसे, ठीक है, ब्रैकेट बंद और इंटर। तो अब इसने क्या किया, इसको इससे इससे मल्टीप्लाई किया, चौबीस दूनी अड़तालीस इंटू तीन मल्टीप्लाई किया, इसी तरह इसको इससे इससे मल्टीप्लाई किया, इसी तरह इसको भी सेम सीक्वेंस चला। जो रिजल्ट इसके अंदर आया, इसके अंदर जो रिजल्ट आया मल्टीप्लाई होने के बाद उसको इसने सम प्रोडक्ट ने जोड़ दिया, रिजल्ट आपके सामने आ गया। तो इस टाइप से ये फॉर्मूला वर्क करता है, ठीक है। अब आप सोच रहे होंगे अगर हम सिंगल अरे पास करें तो क्या करेगा, तो सिंगल अरे अगर आप पास करेंगे जैसे टू सम प्रोडक्ट, तो अरे वन, अरे वन अगर मैंने सिर्फ रेंज सिर्फ इसको सेलेक्ट किया, ठीक है, तो ये क्या काम करेगा देखिएगा, सिर्फ इसको जोड़ देगा, ठीक है, क्योंकि हमने मल्टीप्लाई के लिए तो इसके अंदर कोई रेंज पास किया ही नहीं है, ठीक है, तो इसने क्या किया, इसको जोड़ दिया, ठीक है। तो इतना आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, ठीक है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। अब इसको हम as a countifs as a sumifs के रूप में कैसे यूज करेंगे आइए जानते हैं। आपको करना क्या है, ध्यान से देखिए, मैं इसको पूरा डिलीट कर देता हूं। अगर हमें बोला जाए कि राम ने, राम ने टोटल कितने बॉक्स सेल किए मिल्क के, ठीक है, तो आप क्या करते हैं, इक्वल टू समिफ्स लिखते हैं, यही करते हैं, सॉरी समिफ, एक क्राइटेरिया है तो आप समिफ लगाते हैं और मल्टीपल क्राइटेरिया है तो आप समिफ्स का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो हम चलिए समिफ्स ही यूज करते हैं क्योंकि ये हमारा दोनों काम कर देगा, ठीक है। सम रेंज मैंने लिया इसे, ठीक है, क्राइटेरिया रेंज हमने लिया इसे राम को, ठीक है, राम वाले रेंज को, कॉमा क्राइटेरिया वन क्या है हमारा राम, तो राम को मैंने सेलेक्ट किया। अगर आपको समिफ्स फॉर्मूला नहीं पता कैसे वर्क करता है, मैंने पूरा डीपली एक्सप्लेन किया है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ठीक है। तो मैंने ब्रैकेट बंद किया और इंटर, तो देखिए आ गया सेवन, ठीक है। ये हमने समिफ्स के द्वारा किया। अब हम सम प्रोडक्ट के द्वारा कैसे करेंगे, ध्यान से समझिएगा। मैंने लिखा इक्वल टू सम प्रोडक्ट, ठीक है। तो अभी मांग रहा है अरे वन, लेकिन हमारा क्या है, लॉजिक भी है हमारा, हमें लॉजिक भी देना है कि राम हो सिर्फ उसी को सम करना है। तो हम क्या करेंगे, एक ब्रैकेट और इसके अंदर ओपन कर देंगे लॉजिक देने के लिए। तो अब हम क्या करेंगे, इसको सेलेक्ट करेंगे, ठीक है, this equal to double inverted comma में लिखेंगे राम, ठीक है, इतना मैंने किया, ब्रैकेट बंद, ठीक है, ब्रैकेट मैंने बंद कर दिया। अगर मैं अभी कॉमा लगाऊंगा तो ये अरे टू की ओर मूव कर जाएगा, तो मुझे कॉमा नहीं लगाना है। अब मैं क्या करूंगा, मल्टीप्लाई, ठीक है, और मैं इसको सेलेक्ट कर लूंगा, ठीक है। अब मैं ब्रैकेट बंद करूंगा, ठीक है, और इंटर कर दूंगा। तो देखिए हमारा रिजल्ट देखिए यहाँ भी सेवन आ गया। देखिए आप राम काउंट करेंगे दो तीन दो पाँच एंड दो सात, तो ये देखिए हमारा सात। ये कैसे वर्क किया इसको समझ लेते हैं, आइए। जैसे मैंने यहाँ रिजल्ट पास किया C three C four equal to Ram, ये मैंने लॉजिक पास किया।
एफ नाइन मैं प्रेस करता हूँ सेलेक्ट करके, तो ये देखिए रिजल्ट क्या आया, true false false true false true false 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 false, ठीक है। यानी इसे जहाँ जहाँ राम मिला, जैसे यहाँ राम मिला तो देखिए ट्रू आ गया, फिर यहाँ फॉल्स आया, यहाँ फॉल्स आया, देखिए चौथे पे देखिए फिर ट्रू आ गया, पहला दूसरा तीसरा चौथा ट्रू आ गया। इसी सीक्वेंस में ट्रू फॉल्स रिजल्ट इसके अंदर आया, ठीक है। उसके बाद मैंने क्या किया, मल्टीप्लाई कर दिया इसको इससे, ठीक है, मैंने इससे मल्टीप्लाई किया तो सेवन आया। तो अभी मैं आपको पहले दिखा देता हूँ, मैंने लिखा इक्वल टू, मैंने यहाँ लिखा ट्रू, ठीक है। अब मैंने ट्रू को अगर वन से मल्टीप्लाई किया तो क्या रिजल्ट आएगा, ध्यान से देखिएगा, वन आएगा, ठीक है। अगर यही हम फॉल्स को मल्टीप्लाई करेंगे वन से तो क्या आएगा, ध्यान से देखिएगा, जीरो आएगा। इतना कॉन्सेप्ट क्लियर। अगर मैं यहाँ ट्वेंटी थ्री कोई वैल्यू लिखूंगा तो भी जीरो आएगा, अगर यहाँ मैं ट्रू लिख दूंगा तो देखिए ट्वेंटी थ्री आएगा। यानी ट्रू अगर मल्टीप्लाई कोई वैल्यू से होता है तो वो वैल्यू आ जाएगी, अगर फॉल्स यहाँ होता है और वैल्यू मल्टीप्लाई होता है तो जीरो आ जाता है, ठीक है। इतना कॉन्सेप्ट क्लियर है। अब इसने क्या किया, ये मैंने सेलेक्ट किया इसको, ठीक है, एफ नाइन प्रेस किया तो ट्रू जब आया, ठीक है, तो मैंने मल्टीप्लाई किया इसको, तो ट्रू से जब मल्टीप्लाई हुआ ये तो क्या हो गया हमारा टू हो गया, ठीक है। उसके बाद फॉल्स, तो फॉल्स हमारा क्या, रोहन ने फोर से जब मल्टीप्लाई किया तो जीरो हो गया, ठीक है। फिर फॉल्स, तो सोहन ने जब टू से मल्टीप्लाई किया तो क्या आ गया, जीरो आ गया, ठीक है। फिर ट्रू आ गया, तो राम ने जब थ्री से मल्टीप्लाई किया तो थ्री, तो इसके अंदर क्या आ गया, थ्री आ गया। तो यानी यहाँ क्या हुआ, यहाँ टू जीरो जीरो थ्री, इसी सीक्वेंस में चलता गया। लास्ट में क्या रिजल्ट आया उसको भी समझाता हूँ। अभी मैं इसको सेलेक्ट करूंगा यहाँ से और यहाँ तक एफ नाइन। तो देखिए जो मैं अभी आपको डिटेल से समझा रहा था, देखिए पहले टू आया क्योंकि ट्रू यहाँ मिला इसे राम, तो ये देखिए टू आ गया, मल्टीप्लाई किया। उसके बाद जीरो जीरो, ठीक है, उसके बाद देखिए थ्री, क्योंकि यहाँ ट्रू है तो फिर मल्टीप्लाई किया तो थ्री आ गया। उसके बाद देखिए फिर हमारा क्या है जीरो, फिर देखिए टू आया, आया टू। अब मैंने आपको क्या किया था, पहले ये मल्टीप्लाई करेगा, उसके बाद ये क्या करेगा, सम कर देगा। तो ये देखिए ये इसने क्या किया, इस सारे वैल्यू को सम कर दिया। इसने क्या किया, two plus zero plus zero plus three plus zero plus two zero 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 सब जोड़ा तो आ गया सेवन आ गया रिजल्ट। तो इतना आपको कॉन्सेप्ट क्लियर है। इसमें आप मल्टीपल लॉजिक भी दे सकते हैं, जैसे आप समीप फंक्शन में देते हैं, आइए वो भी दे के देखते हैं। अब जैसे अगर आपको बोला जाए, ठीक है, जैसे मान लीजिए मैं यहाँ कर देता हूँ मिल्क वन, ठीक है, मिल्क मैंने वन किया, ठीक है, और यहाँ भी मैंने कर दिया राम की जगह, यहाँ भी मैंने कर दिया मिल्क वन, ठीक है। अब आपको बोला जाए राम ने मिल्क वन कितने बॉक्स सेल किए, ठीक है, राम ने मिल्क वन कितने बॉक्स सेल किए। तो इसमें हमारी दो लॉजिक हो जा रही है, एक राम एक मिल्क वन, और दूसरा हमारा तीसरा क्या है, हमें सम करने के लिए बोल रहा है, ठीक है, कितने बॉक्स सेल किए। तो हम क्या करेंगे, देखिए सम प्रोडक्ट, ठीक है, अरे वन बोल रहा है तो हम यहाँ एक ब्रैकेट पहले ओपन करेंगे क्योंकि हमें लॉजिक देना है। तो this equal to double inverted में मैंने लिखा राम, ठीक है, ब्रैकेट बंद। फिर मैंने मल्टीप्लाई किया, अब ब्रैकेट ओपन, फिर मैं क्या लॉजिक दूंगा, this equal to ठीक है, डबल इन्वर्टेड कामा में मिल्क वन, ठीक है, ये भी बंद, ब्रैकेट बंद, ठीक है। फिर मैंने मल्टीप्लाई कर दिया इसको, इससे ब्रैकेट बंद और इंटर, तो देखिए चार आ गया। देखिए राम मिल्क वन यहाँ मिला तो टू हुआ, उसके बाद राम मिल्क वन यहाँ मिला तो टू टू चार आ गया। लेकिन यहाँ देखिए राम मिल्क था तो इसे नहीं जोड़ा इसने, तो एज अ समिफ्स के रूप में ये फंक्शन काम कर रहा है कि नहीं, राइट। तो अभी आप देखिए कैसे मैकेनिज्म वर्क किया, इसको भी समझ लेते हैं। ये देखिए मैंने इसे सेलेक्ट किया, एफ नाइन प्रेस किया, तो देखिए इसके अंदर रिजल्ट क्या आया। मैंने इसको सेलेक्ट किया था तो यहाँ राम मिला तो ये हमारा ट्रू हुआ, तो ये जब मल्टीप्लाई हुआ इससे ट्रू इंटू ट्रू कितना हो जाएगा, वन होगा, ठीक है, और वन इंटू टू टू आ गया, ठीक है। जैसे आप देखिए अगर मैं यहाँ लिखूंगा ट्रू, ठीक है, और ट्रू, ठीक है, और जब ट्रू को ट्रू से मल्टीप्लाई करूँगा तो क्या आएगा रिजल्ट, वन आएगा, राइट। अगर ट्रू को फॉल्स से मल्टीप्लाई करूंगा तो क्या आएगा, जीरो आएगा, ठीक है। तो, तो इसके अंदर भी कुछ ऐसा हुआ, मैं आपको दिखाता हूँ। मैंने ये सेलेक्ट किया एफ नाइन, ठीक है, तो मैंने, मेरा पहला लॉजिक क्या था, राम, तो राम इसे यहाँ मिला तो ट्रू हुआ, ठीक है। दूसरा हमारा क्या लॉजिक था, मिल्क वन, तो मिल्क वन इसे यहाँ मिला तो ट्रू हुआ, तो ट्रू इंटू ट्रू वन आया। उसके बाद इंटू में हमने क्या किया था, ये वाला रेंज पास किया था तो टू, तो वन इंटू टू कितना हो गया, टू। उसके बाद क्या आया हमारा रोहन, तो फॉल्स है, तो फॉल्स इंटू फॉल्स क्या हुआ, जीरो, जीरो इंटू फोर क्या हुआ, जीरो, तो देखिए यहाँ जीरो आया। उसके बाद सोहन, तो देखिए यहाँ भी क्या आया, जीरो आया। तीसरा, चौथा यहाँ देखिए राम ट्रू हुआ, ट्रू इंटू यहाँ फॉल्स हो गया क्योंकि हमने मिल्क वन सेलेक्ट किया था, तो ट्रू इंटू फॉल्स क्या हुआ, जीरो हुआ, और जीरो इंटू थ्री क्या हुआ, जीरो, तो देखिए यहाँ जीरो आ गया। उसके बाद यहाँ भी देखिए जीरो आया। उसके बाद यहाँ क्या हुआ, देखिए फिर ट्रू हुआ, तो ट्रू इंटू ट्रू, क्योंकि मिल्क वन हमने लिया था क्राइटेरिया में अपने, तो ट्रू वन आया, तो ट्रू इंटू ट्रू क्या हुआ, वन आया, और वन इंटू टू टू, तो ये देखिए टू आया। और उसके बाद हमारा सारे फॉल्स है तो ज़ीरो आया, और बाद में ये फॉर्मूला क्या किया, आपस में इन्हें जोड़ दिया, तो हमारा रिजल्ट क्या आ गया, देखिए फोर। इतना कॉन्सेप्ट क्लियर है। अब हमारा जहाँ समिफ फंक्शन काम नहीं करता वहाँ हमारा ये फॉर्मूला काम कर जाता है और इंटरव्यू में भी इस पे क्वेश्चन आते हैं। अभी आप देखिए यहाँ हमारा क्या है, नेम राम है, ठीक है, इन्होंने ये प्रोडक्ट सेल किया है, ठीक है। डेट वाइज देखिए एक तारीख, दो तारीख, तीन तारीख, चार तारीख, पाँच से और पूरा हमारा ग्यारह जनवरी तक है, ठीक है। और इनकी क्वांटिटी यहाँ दी गई, यानी राम ने फ्रिज जो प्रोडक्ट सेल किया एक तारीख को कितना था, दो तारीख को कितना था, तीन तारीख को, और इसी तरह हमारे सारा डिटेल्स यहाँ दिया गया है, ठीक है। अभी आपसे अगर बोला जाए फ्रिज का हमारा टोटल सेल कितना है, तो अगर आप सम इफ फंक्शन अप्लाई करेंगे, सम इफ सम रेंज आप क्या करेंगे, इस पूरे को सिलेक्ट कर लेंगे, राइट। चलिए कर लेते हैं। क्राइटेरिया रेंज आप क्या लेंगे, फ्रिज को सिलेक्ट कर लेंगे, इस वाले रेंज को जिसमें हमारा फ्रिज है, कॉमा क्राइटेरिया वन क्या हो जाएगा हमारा, ये फ्रिज, तो हम इसे फ्रिज को सिलेक्ट, ब्रैकेट बंद और इंटर। देखिए रिजल्ट एरर, क्यों रिजल्ट आया, सम इफ फंक्शन आपको पता है किस सिचुएशन में काम करता है।
सम इफ़ फंक्शन जब आप अप्लाई करते हैं, जो आप रेंज पास करते हैं, या तो सारा वर्टिकल फॉर्म में होना चाहिए, ठीक है। जैसे अगर मैं सम इफ फंक्शन पास करूं, सम रेंज अगर मैं लूँ इसे, ठीक है, कॉमा criteria रेंज मैंने लिया इसे, ठीक है, कॉमा criteria मैंने लिया ये, ब्रैकेट बंद, तो इंटर आ गया, क्योंकि यहाँ डेट है, मैं जर्नल कर देता हूँ, तो ये देखिए 85 आ गया, यानी फ्रिज का यहाँ टोटल सेल जो है 85 आ गया, ठीक है, इतना काउंट होके आ गया। तो आपने ये देखा जो मैंने रेंज लिया है सम रेंज, वो हमारा वर्टिकल फॉर्म में है, criteria रेंज लिया है वो भी हमारा वर्टिकल फॉर्म में है, ठीक है। तो इस सिचुएशन में सम इफ फंक्शन यूज़ होता है। और दूसरा, जितना रेंज आपने सम का सिलेक्ट किया है, जैसे सम का मैंने यहाँ से यहाँ तक रेंज सिलेक्ट किया है, तो criteria रेंज भी इसी के अकॉर्डिंग होना चाहिए, मतलब इसका भी रेंज यहाँ से यहाँ तक ही होना चाहिए। देखिए मैंने इसका भी रेंज यहाँ से यहाँ तक ही लिया है रेंज, ठीक है। ऐसा नहीं कि मैंने criteria रेंज यहाँ से यहाँ ले लिया है, अगर ऐसा करेंगे तो रिजल्ट नहीं आएगा। देखिए जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ डिलीट किया इक्वल टू सम इफ्स, ठीक है, सम रेंज मैंने लिया यहाँ से यहाँ, ठीक है, और criteria रेंज अगर मैं ले लेता हूँ यहाँ से यहाँ ले लिया मैंने, ठीक है, और criteria हमारा फ्रीज, तो ब्रैकेट बंद इंटर, देखिए एरर। तो जो हमारा सम रेंज है, जो हमारा criteria रेंज है, दोनों का रेंज सेम होना चाहिए पहला, और हमारा या तो वर्टिकल फॉर्म में हो पूरा या तो हॉरिजॉन्टल फॉर्म में हो। जैसे मान लीजिए अभी मैं यहाँ सम इफ्स लगाऊंगा, ठीक है, सम रेंज हमने अगर मैं यहाँ से यहाँ तक सिलेक्ट कर रहा हूँ, ध्यान से देखिएगा, और criteria रेंज भी मैं यहाँ से यहाँ ही सिलेक्ट कर रहा हूँ, हॉरिजॉन्टल फॉर्म में अभी चल रहा हूँ, पूरा का पूरा हॉरिजॉन्टल फॉर्म है, ठीक है। अब मैं criteria क्या दे रहा हूँ, जो ग्रेटर देन फाइव है उसका मुझे सम कर दो, double inverted comma close bracket बंद इंटर। तो देखिए अभी क्या है, जो हमारे पाँच से ज़्यादा वैल्यू थी उसका सम यहाँ आ चुका है, ठीक है। तो मैंने क्या किया, ध्यान से देखिए, सम इस मैंने लिखा, सम रेंज आपने देखा मैंने यहाँ से यहाँ तक जो सम रेंज दिया, तो ये जो मैंने रेंज दिया है सम का यहाँ से यहाँ तक, मैंने criteria रेंज भी आप देखें मैंने यहाँ से यहाँ तक ही लिया, criteria रेंज यहाँ से यहाँ तक ही लिया। अगर मैं criteria रेंज यहाँ से यहाँ तक ले लूँगा तो रिजल्ट हमारा एरर आ जाएगा, वैल्यू एरर आ जाएगा, ठीक है। तो इस सिचुएशन में हमारा सम इफ फंक्शन काम नहीं करता। यहाँ हमारा सिचुएशन भी ऐसा ही हो रहा है, S U M I F S, sum ifs, sum range मैंने क्या लिया, आप देखिए मैंने ऐसे ले लिया। जब मैंने ऐसे लिया तो मुझे criteria रेंज भी ऐसे ही लेना है, ठीक है। लेकिन हम क्या करें यहाँ criteria, तो यहाँ हमारा दोनों कंडीशन ये जो फॉर्मूला है फॉलो नहीं कर रहा। पहला क्या मैंने बोला था, या तो पूरा वर्टिकल फॉर्म में होना चाहिए, ठीक है, तो ये हमारा क्या हो रहा है, देखिए ये पूरा हॉरिजॉन्टल फॉर्म हो गया और criteria रेंज हमारा क्या हो गया, वर्टिकल फॉर्म। तो इस सिचुएशन में कभी नहीं काम करेगा, ना समिफ्स ना countifs, ठीक है। और दूसरा क्या मैंने बोला था आपको, जितना रेंज हमने समिफ्स का सिलेक्ट किया है, जैसे यहाँ से यहाँ तक रेंज, उतना ही रेंज मेरा criteria रेंज भी होना चाहिए। मेरा criteria रेंज इतना छोटा सा है और सम रेंज मेरा इतना बड़ा सा है, तो कहाँ ये फॉर्मूला वर्क करेगा। तो इस सिचुएशन में ये फॉर्मूला कभी वर्क नहीं करता। इस सिचुएशन को ध्यान में रखिएगा, जब भी इस टाइप से क्वेश्चन पूछा जाए तो पहले आप इस कॉन्सेप्ट को याद कर लीजिएगा, ठीक है। अब चलिए हम इसको सम प्रोडक्ट फॉर्मूले के द्वारा करते हैं, इक्वल टू सम प्रोडक्ट, ठीक है, अरे वन, तो हम एक ब्रैकेट लगाएंगे क्योंकि हमें लॉजिक देना है, ठीक है। हमने इससे सेलेक्ट किया फ्रिज को, this equal to fridge, ठीक है। अगर ये फ्रिज है तो मल्टीप्लाई कर दो किससे, इस पूरे से, ठीक है। ब्रैकेट बंद और इंटर, रिजल्ट आ चुका 311। अगर आपको चेक करना है तो मैं चेक करा देता हूँ। यहाँ मैं फ्रीज सेलेक्ट करता हूँ, ठीक है, और ये मैंने फ्रीज सेलेक्ट किया और इसका अब इसको आप जोड़ेंगे तो रिजल्ट क्या आएगा, आप देखेंगे 311 आएगा रिजल्ट। ये देखिए, plus this plus this plus this plus this, देखिए 311। तो इतना आपको कॉन्सेप्ट क्लियर है। ये कैसे वर्क किया इसको भी समझ लीजिए। अब मुझे टीवी करना है, मैं क्या करूँगा, सिंपल इस फॉर्मूले को इस वाले रेंज को मैं फ्रीज करूँगा F4 करके, ठीक है। उसके बाद मैं क्या करूँगा, इस वाले रेंज को फ्रीज करूँगा, ठीक है। इंटर कॉपी पेस्ट, टीवी का 232 है, ठीक है। ये फॉर्मूला कैसे वर्क किया आइए इसको समझ लेते हैं कि अभी हुआ क्या, जैसे मैंने फ्रीज criteria दिया था तो फ्रीज इसे यहाँ मिला, तो उसके बाद क्या है, इसके सामने की जो वैल्यू है उस पूरे से मल्टीप्लाई इसने कर लिया 4, ठीक है, क्योंकि फ्रीज मिला तो ट्रू हुआ, तो ट्रू इंटू फोर, जैसा कि मैंने बताया था कि वो 4 आ जाएगा, ट्रू इंटू टू यानी 2 आ जाएगा, क्योंकि ट्रू से जब 1 मल्टीप्लाई होता है तो क्या होता है हमारा 1, तो टू इंटू वन वन हो जाता है, ठीक है। अभी आपको मैंने पहले समझाया है। उसके बाद टू इंटू थ्री तो थ्री हो गया, तो ये पूरा वैल्यू आ गई उसके सामने, तो ये देखिए यहाँ से यहाँ तक ये वैल्यू पूरी सामने आ गई। उसके बाद इस कूलर को इसने मल्टीप्लाई किया, क्योंकि कूलर तो मिला ही नहीं, क्योंकि क्योंकि कूलर तो हमारे criteria में है ही नहीं, तो यहाँ फॉल्स आया तो false into five zero, false into two zero, तो इस हिसाब से देखिए zero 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 इस टाइप से चलता गया। फिर इसे यहाँ फ्रीज मिला तो देखिए फ्रीज यानी ट्रू हो गया, ट्रू इंटू थ्री यानी थ्री, तो ये देखिए three two five three six इस सारी की वैल्यू लेके आया। अब इसके अंदर रिजल्ट ऐसा तो आ गया, पूरा रिजल्ट आ गया इसी टाइप से। अब इसने क्या किया, इस पूरे को जोड़ दिया, तो जोड़ दिया तो जब आप जोड़ेंगे तो zero four two three four two four five two five seven three plus zero इस तरह जोड़ते जाएंगे तो रिजल्ट क्या आ जाएगा हमारा 311। तो आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे, तो आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में। जय हिंद।